नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel HP job alert में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कंप्यूटर हिस्ट्री के बारे में। दोस्तों आपको ये JOA जो एग्ज़ाम होने जा रहा है उसमें आपको मतलब ये आपके काम आ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, कंप्यूटर इतिहास के पहले प्रोग्रामर क्या क्या नाम था? इसका जवाब है एडा लवलेस। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, द्वितीय विश्व युद्ध में जर्मन साइफर द्वारा उपयोग की गई मशीन का क्या नाम था? इसका सही जवाब है एनिग्मा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, विश्व की पहली वेबसाइट कब शुरू हुई थी? इसका जवाब है 1991 में। विश्व की पहली वेबसाइट कौन सी थी? दोस्तों इसका आंसर है H double T P info dot C E R N dot C H. ये जो है विश्व की पहली वेबसाइट थी। पहला व्यावसायिक माइक्रोप्रोसेसर 1971 में बाज़ार में कौन सा उपलब्ध हुआ? दोस्तों इसका सही जवाब है इंटेल 4004। डिफरेंस इंजन की अवधारणा 1822 में किसने दी थी? इसका सही जवाब है चार्ल्स बाबेज। अगला क्वेश्चन है, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही जवाब है 2 दिसंबर को। अगला क्वेश्चन है, आकार के आधार पर कंप्यूटरों की श्रेणियां हो सकती है। इसका सही जवाब है super computer, personal computer, mainframe computer. Digital computer की कार्य पद्धति किस सिद्धांत पर आधारित होती है? इसका सही जवाब है गणना एवं तर्क। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर है? इसका सही जवाब है सुपर कंप्यूटर। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पीढ़ी के कंप्यूटर ने GUI ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस और माउस दोनों को देखा? इसका सही जवाब है चतुर्थ पीढ़ी कंप्यूटर। माइक्रोप्रोसेसर का प्रयोग कंप्यूटर के किस पीढ़ी में किया गया है? इसका सही जवाब है चतुर्थ पीढ़ी। इंटीग्रेटेड सर्किट आईसी का प्रयोग कंप्यूटर की किस पीढ़ी में किया गया? इसका सही जवाब है तृतीय पीढ़ी।
ट्रांसिस्टर का प्रयोग कंप्यूटर की किस पीढ़ी में किया गया? इसका सही जवाब है द्वितीय पीढ़ी। वैक्यूम ट्यूब का उपयोग किसमें किया गया था? प्रथम पीढ़ी के कंप्यूटर में 1945 से 1956 में। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद।